हेलो एवरीवन, कैसी चल रही है पढ़ाई? एकदम मस्त, ग्रेट। तो आज हम लोग लेक्चर नंबर वन में unitanddimension की बात करेंगे, यानी हम लोग unitanddimension का लेक्चर नंबर वन करेंगे। ये हमारा आज का गोल है। रुको, स्टार्ट करने से पहले इस हैंड रिटन नोट्स को अपने पास में जरूर रखोगे। क्यों? क्योंकि ये एक टूल्स है, तुमको मदद करेगा फिजिक्स को समझने में, आसान कर देगा तुम्हारा पढ़ाई। तो इसलिए इसको साथ में रखोगे। और ये हिंदुस्तान का सबसे यूनिक नोट्स है, इजी कर देगा, इजी, आसानी से समझ में आएगी और सवाल भी जल्दी जल्दी बनाने में मदद करेगा। तो स्टार्ट करो और कॉपी पेन लेके जरूर बैठोगे, बिना कॉपी पेन का नहीं बैठोगे, मूवी की तरह देखोगे तो फायदा नहीं होगा वीडियो लेक्चर देखने का। तो कॉपी पेन लेके जरूर बैठोगे। तो unitanddimension में सबसे पहले हम लोग देखेंगे क्या होता है क्वांटिटी। देखो, देखो पूरे के पूरे दुनिया में जो क्वांटिटी है ना, सारे क्वांटिटी को हमने दो भागों में बांट दिया। हमने मतलब फिजिक्स वाले लोगों ने और इस दुनिया के लोगों ने, समझदार लोगों ने, तुम्हारे जैसे लोगों ने सारे क्वांटिटी को दो भागों में बांट दिया गया है। एक को बोला है फिजिकल क्वांटिटी और दूसरे को बोला है नॉन फिजिकल क्वांटिटी। तो प्रश्न उठता है कि ये फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है और ये नॉन फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है। तो बोलता है फिजिकल क्वांटिटी वो क्वांटिटी हुआ जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं किसी इंस्ट्रूमेंट के द्वारा और जिसके थ्रू हम लोग फिजिक्स का जो लॉ है ना उसको डिस्क्राइब कर सकते हैं, वो वाला हुआ फिजिकल क्वांटिटी। देखो लिखा हुआ है a quantity that can be measured by means of an instrument, मतलब किसी न किसी इंस्ट्रूमेंट के थ्रू उस क्वांटिटी को मेजर किया जा सके एंड व्हिच डिस्क्राइब मतलब व्याख्या करे the law of physical world, यानी जो फिजिकल वर्ल्ड को डिस्क्राइब करे। बात क्लियर हो गया, उसी को बोलेंगे फिजिकल क्वांटिटी। जैसे हो गया मास, सीधा सीधी दिमाग नहीं लगाना है, मास हो गया, टाइम हो गया, लेंथ हो गया, स्पीड हो गया, टेम्परेचर हो गया, एरिया हो गया, वॉल्यूम हो गया, ये सब क्वांटिटी हो गया फिजिकल क्वांटिटी। दूसरा हो गया नॉन फिजिकल क्वांटिटी, जैसे तुम्हारा स्मार्टनेस है, तुम कितना स्मार्ट हो, तुम्हारी ऑनेस्टी कैसे मेजर करोगे? नहीं मेजर कर सकते सर। जैसे बोलेंगे tree, buildings, Patna, rooms, Delhi, क्या इसको मेजर किया जा सकता है? पटना का लेंथ नाप सकते हैं, विड्थ नाप सकते हैं, लेकिन पटना को कैसे नापोगे? मतलब क्या हुआ, लेंथ, मास, ये सब फिजिकल क्वांटिटी है, लेकिन ये पटना, ट्री, बिल्डिंग, ये सब फिजिकल क्वांटिटी नहीं हुआ। हैप्पीनेस, ये सब फिजिकल क्वांटिटी बिल्कुल नहीं है। क्लियर हो गया फिजिकल क्वांटिटी और नॉन फिजिकल क्वांटिटी में क्या अंतर है?
यस। तो अब हम लोग देखेंगे कि ये फिजिकल क्वांटिटी कितने तरह का होता है। वही लिखा है types of physical quantities. Quantity मतलब राशि होता है, फिजिकल मतलब पीक्यू, शॉर्ट में बोलेंगे नेक्स्ट पार्ट से। अब पीक्यू की बात करें, जैसे fundamental PQ, derived PQ, supplementary PQ, तीनों को हम लोग समझते हैं। लिख के बताऊंगा तो जल्दी समझ में आएगा। फंडामेंटल क्या होता है? तो कहता है वो क्वांटिटी जो एक दूसरे से डिफरेंट हो और एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हो, मतलब डिफरेंट भी हो और इंडिपेंडेंट हो, मतलब स्वतंत्र हो एक दूसरे से। जैसे देखो मास, मास, अब देखो मास और लेंथ क्या है, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है और डिफरेंट भी है। टाइम ले लेता हूं, mass, length, time, speed. Speed जैसे स्पीड लिख देते हैं, स्पीड, स्पीड बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर डिस्टेंस बटा टाइम। तो स्पीड में डिस्टेंस का और टाइम का रिलेशन आ गया, तो इसका मतलब स्पीड में डिस्टेंस और टाइम एक दूसरे से रिलेटेड है ना, तो इसका मतलब ये एक दूसरे से इंडिपेंडेंट नहीं है। बात समझ में आ रहा है? तो इसका मतलब इसमें स्पीड लिखेंगे क्या? नहीं लिखेंगे। मास लिखेंगे, लेंथ लिखेंगे, टाइम लिखेंगे, और उसके बाद लिखता हूं temperature, electric current, amount of substance, luminous intensity. मतलब क्या हुआ, ये सब एक दूसरे से, एक दूसरे से क्या है, एक दूसरे से डिफरेंट है, देख रहे हो, और इंडिपेंडेंट है, वो सब क्वांटिटी कहलाएगा फिजिकल क्वांटिटी। देख, लेकिन स्पीड की अगर हम बात करें, स्पीड, तो स्पीड बराबर डिस्टेंस बटा टाइम है, यानी स्पीड को लिखने में डिस्टेंस और टाइम दोनों की जरूरत पड़ेगा। तो इसका मतलब स्पीड जो है ना डिस्टेंस एंड टाइम से डिफरेंट तो है लेकिन इंडिपेंडेंट नहीं है, तो इसलिए इसको बोलेंगे डिराइव्ड क्वांटिटी। यानी डिराइव्ड क्वांटिटी वो फिजिकल क्वांटिटी होगा जो जिसको कि फंडामेंटल के मदद से मेजर किया जा सके, उसको बोलेंगे डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी। बात समझ में आ रही है? फंडामेंटल मतलब वो क्वांटिटी जो एक दूसरे से, लिखना चाहो तो लिख सकते हो, जो एक दूसरे से डिफरेंट हो और इंडिपेंडेंट हो, उस सबको बोलेंगे फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। ठीक। और सब डिराइव्ड क्वांटिटी वो फिजिकल क्वांटिटी जो कि फंडामेंटल के मदद से मेजर किया जा सके, उसको बोलेंगे डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी। अब बच गया ये सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटी। ये क्या होता है, इसको ऐसे समझो ना जैसे खाना पे हम लोग भोजन पे अंत में चटनी ले लेते हैं, सलाद ले लेते हैं, क्या होता है वो खाना को पूर्ण कर देता है। तो उसी प्रकार से इन दोनों से कुछ कुछ बातें जो है ना मिस हो गया, तो इसमें अंत में इसको जोड़ दिया गया चटनी के तरह, खाना पूर्ण हो जाएगा, पूरा का पूरा फिजिकल क्वांटिटी इसमें आ जाएगा। तो इसमें एक आया है प्लेन एंगल, एक है प्लेन एंगल और दूसरा है सॉलिड एंगल। दोनों को देखेंगे डिटेल में क्या होता है। एक है प्लेन एंगल, दूसरा है सॉलिड एंगल। देखो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी और डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी को इस एग्जाम्पल से भी अच्छा से समझ सकते हो तुम। ये क्या है देख रहे हो, बच्चे के खिलौने वाला घर है। बचपन में खेलते थे कि नहीं हम लोग, तुम भी खेलता था। तो ये हम लोग कैसे घर बनाते थे, तो क्या होता था ना, खरीद के लाते थे, एकदम जिद करते थे कि एकदम खरीद के ला ही दीजिए, जिद करते थे तो घर में आ जाता था और हम लोग बिजी हो जाते थे उसमें। कैसे, तो ये सब देखो बिल्डिंग ब्लॉक्स है। बिल्डिंग ब्लॉक्स का मतलब हुआ छोटे छोटे पार्ट्स है, उस सब पार्ट्स को जोड़ देंगे तो ये पूरा का पूरा घर तैयार हो जाएगा। जैसे बिल्डिंग है, ये बिल्डिंग हमारा छड़, सीमेंट, बालू, ईटा, गिट्टी सबसे मिलके बना हुआ है। तो क्या बोलेंगे, ये जो घर हुआ ना वो डिराइव्ड क्वांटिटी है और फंडामेंटल क्या हो गया, छड़, ईटा, सीमेंट, बालू, ये सब हो गया फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। बात समझ में आ रही है धीरे धीरे? तो इसी को बोलेंगे, ये जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हो गया इसको बोलेंगे बेसिक क्वांटिटी भी बोलते हैं, B S I C, basic physical quantity भी बोलेंगे या फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी बोलेंगे। डिराइव्ड, अंतर समझ में आ गया ना, डिराइव्ड किसको बोलेंगे? यस। अब प्रश्न उठता है कि what are fundamental physical quantity. देखो कुछ कुछ चीज लिखा हुआ है जो अभी समझ में नहीं आएगा, आगे देखते हैं कि क्या है। What are fundamental physical quantity, ये इसको पहले ही हम चर्चा कर चुके हैं। क्या फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी किसको मैंने बोला, जो एक दूसरे से डिफरेंट हो और इंडिपेंडेंट हो। यहां पर थोड़ा सिंबल उम्बल के साथ दिखा देता हूं मैं। फंडामेंटल क्वांटिटी जैसे लेंथ हो गया, लेंथ को उसका एसआई यूनिट जो बाद में देखेंगे हम लोग, लेंथ का एसआई यूनिट मीटर है और उसका सिंबल है एम। मास हो गया, मास, मास का किलोग्राम है और उसको यूनिट करेंगे केजी। याद रखना, सात को याद रखना, हम साथ साथ है, सात सहेलियां खड़ी खड़ी, उसके बाद सात समंदर पार, सात तारे, सात सुर साढ़े गवा पर, याद रहेगा ना, सात की बात है। तो लेंथ हो गया, मास हो गया, टाइम हो गया, टेम्परेचर हो गया, इलेक्ट्रिक करंट हो गया, लुमिनस इंटेंसिटी हो गया, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस हो गया। ये सब सात जो है ना हमारा बेसिक क्वांटिटी है या फंडामेंटल क्वांटिटी है, और सबका स्पेशली अपना सिंबल बनाया गया है।
और ये इसका unit भी है, टाइम का हो गया सेकेंड, टेम्परेचर का हो गया केल्विन, इलेक्ट्रिक करंट का एम्पियर, एम्पियर और लुमिनस इंटेंसिटी का कैंडेला, यहाँ सी डी या सी दोनों से डिनोट करेंगे, सी डी से भी या सी से भी, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस मोल। तो ये था हमारा सात फिजिकल क्वांटिटी। क्लियर है? अब ये कैंडेला जो है ना, कैंडेला, कैंडेला के बारे में थोड़ा सा देता हूं आइडिया, नीचे में लिखा है candela is measure of brightness और इंटेंसिटी ऑफ लाइट। यस, इसको आगे पढ़ेंगे, फिलहाल हल्का फुल्का समझ लो। लुमिनस इंटेंसिटी का मतलब, लुमिनस मतलब क्या होता है, जैसे देखो बल्ब से लाइट निकल रहा है तो इसको बोलेंगे लुमिनस ऑब्जेक्ट है वो, तो वो ब्राइटनेस या इंटेंसिटी ऑफ लाइट को बताता है कैंडेला। अब प्रश्न ये उठता है कि ये डिराइव्ड क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी कौन-कौन है, वहां तो बताए थे सर आप, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट और डिफरेंट होगा तो फंडामेंटल होगा, और जो फंडामेंटल पर के मदद से डिराइव हो, एक्सप्रेस हो, मेजर हो, उसको बोलेंगे डिराइव्ड। तो किसको बोलेंगे डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी? तो लिखा हुआ एक्सेप्ट सेवन फिजिकल क्वांटिटी, यानी फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, एक्सेप्ट मतलब छोड़ के, सात जो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है उसको छोड़ के जितना भी क्वांटिटी होगा ना, सब के सब डिराइव्ड क्वांटिटी होगा। लिखा हुआ है the physical quantity which are can be measured in terms of fundamental physical quantity. अब देखते हैं कि कौन कौन है बात। जैसे देखो area, volume, density, speed, acceleration, force, work, power, energy है। समझ में नहीं आया, अच्छा दिखाता हूं। हाँ, यहां देखते हैं ठीक से। डिराइव्ड क्वांटिटीज क्या होता है, क्या बोले थे? डिराइव्ड क्वांटिटी वो क्वांटिटी होता है जो फंडामेंटल के मदद से तैयार किया जाता है। जैसे देखो एरिया, एरिया मतलब क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई होता है। जैसे देखो ये, जैसे देखो ये बहुत तरह का एरिया होता है, ये एरिया, इसमें लंबाई है, चौड़ाई है, तो दोनों को गुना कर देंगे तो क्या होगा, एरिया हो जाएगा। इसका मतलब लेंथ क्या हो गया, लेंथ क्या हो गया, एक तरह का फंडामेंटल क्वांटिटी हो गया, और विड्थ भी क्या हो गया, ब्रेड्थ, ये भी फंडामेंटल क्वांटिटी हो गया, उसके मदद से एरिया हो गया, मीटर स्क्वायर हो गया। जैसे वॉल्यूम देखो, लेंथ भी यूज हुआ, ब्रेड्थ भी यूज हुआ, हाइट भी यूज हुआ, ये सब क्या है, फंडामेंटल है, क्वांटिटी है, तो ये इस तरह से हो जाएगा मीटर क्यूब। जैसे चार्ज है देखो, करंट गुना टाइम, तो करंट यहाँ पर क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी, टाइम क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी, दोनों को गुना कर दिए तो चार्ज आ गया। जैसे देखो वेलोसिटी लिखा है तो वेलोसिटी बराबर क्या है, डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम, तो ये क्या है, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, ये क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी। इसका मतलब हुआ जो फंडामेंटल के मदद से तैयार हो उसको बोलेंगे डिराइव्ड। बात समझ में आ रहा है? जैसे एक्सेलरेशन हो गया, चेंज इन वेलोसिटी बटा टाइम, पूरा इसको लिख दो, एक्सेलरेशन मतलब change in velocity, change in velocity बटा टाइम जो होता है ना, वो एक्सेलरेशन होता है। तो इसका मतलब एक्सेलरेशन भी वेलोसिटी और टाइम को डिराइव करके हुआ है।
वेलोसिटी एंड टाइम को की टर्म में एक्सप्रेस हुआ एक्सेलरेशन। उस तरह से वर्क हो गया, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट हो गया। मतलब क्या हुआ, वो सारा क्वांटिटी जो फंडामेंटल के मदद से तैयार हो वो सब क्वांटिटी को बोलेंगे हम लोग डिराइव्ड क्वांटिटी। ठीक है, और आगे समझते हैं। यहाँ दो सप्लीमेंट्री है, उसको भी क्लियर ही कर लेते हैं। सप्लीमेंट्री में देखो दो लिखा हुआ है, एक लिखा हुआ है प्लेन एंगल जिसका एसआई unit रेडियन होगा और सिंबल होगा आर ए डी। दूसरा है सॉलिड एंगल, स्टेरेडियन, स्टेरेडियन उसका एसआई unit होगा और एस आर से उसको डिनोट करेंगे। ये देखो इसी, यही क्वेश्चन पर नीट 2022 में पूछा है क्वेश्चन, नीट 2022 ये पूछा हुआ। देखते हैं क्या पूछा, आगे देखते हैं। अब सवाल उठता है कि ये प्लेन एंगल क्या होता है और ये सॉलिड एंगल क्या होता है, इसको जरा सा हम लोग समझ लेते हैं। प्लेन एंगल क्या होता है, जैसे कि जैसे देखो, जैसे ये एक रड है और ये देखो एक पेन है, दोनों के बीच में जो एंगल होगा उसको बोलेंगे प्लेन एंगल। ये देखो इसके बीच और इसके बीच जो एंगल होगा उसको क्या बोलेंगे, प्लेन एंगल बोलेंगे। प्लेन एंगल क्या होता है, सॉलिड एंगल क्या होता है, उसको ठीक से समझते हैं। एकदम पिक्चर बना के दिखाऊंगा ताकि परसेप्शन ज्यादा आसानी से आएगा। प्लेन एंगल क्या होता है, जैसे कि देखो मान लेते हैं ये को-, कोई आर्क है और ये कोई सेंटर है, थीटा बना रहा है एंगल यहाँ। आर्क मतलब क्या, आर्क समझते हो, आर्क। अब देखो एक सर्किल बना के दिखाता हूँ, आर्क समझा देता हूँ। ये मान लेते हैं एक सर्किल है और जिस सर्किल का सेंटर है यहाँ पर, ठीक, और ये ऐसे इसका रेडियस हुआ आर, इसको हम लोग बोलेंगे arc, A R C arc, और आर्क को हम एस से डिनोट कर देते हैं। प्लेन एंगल, कौन सा एंगल बोलेंगे, प्लेन एंगल। बहुत आसान है। प्लेन एंगल को डिनोट करेंगे थीटा से, तो बराबर हो जाएगा आर्क बटा रेडियस, आर्क बाय रेडियस। एक तरह से theta is equal to S by R. Clear हो गया। ये है रेडियस are और ये है एस आर, इसको बोलेंगे आर्क, इसको बोलेंगे रेडियस। तो angle is equal to arc बटा रेडियस, ये है हमारा प्लेन एंगल। अब देखो प्लेन एंगल, अब प्रश्न ये उठता है कि सेंटर पर टोटल प्लेन एंगल कितना होगा। ये सेंटर है तो ये टोटल एंगल कितना होगा, 2 पाई, यानी सेंटर पर प्लेन एंगल टोटल बनाता है 2 पाई। ये समझ में आ रहा है कि प्लेन एंगल क्या होता है, एंगल बराबर आर्क बटा रेडियस, ये एंगल थीटा बराबर आर्क बटा रेडियस, प्लेन एंगल हो गया, एस बटा आर बराबर थीटा, और ये सेंटर पर टोटल का total plane angle 2 pi बनता है। अब प्रश्न उठता है कि सॉलिड एंगल क्या होता है।
देखो यहाँ एक फिगर है जो दिख नहीं रहा है, तुमको दिखाता हूं। देखो ये है एक सॉलिड स्फीयर, ये एक स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर है, वेरी गुड। और देखो यहां से यहां हमने उसका रेडियस डाला, दिख रहा है? यस, ये देख रहे हो, ये यही है मेरा सॉलिड एंगल, यहां जो एंगल बना रहा है। और ये वाला एरिया का जो पार्ट सेंटर पर एंगल बना रहा है ना, उसको बोलेंगे सॉलिड एंगल। इसको ऐसे समझो ना, जैसे कि हम लोग ट्रेन में जब चलते हैं तो ज़्यादा वही खाते हैं, ट्रेन में जब चलते हैं तो इस तरह से झाल मुढ़ी वाला आता है और उसको खूब खाते हैं हम लोग, या चना जोड़ गरम चौक पर जाके खाते रहते हैं हम लोग, भुज्जा नहीं नाश्ता करते हैं शाम में जाके, कोई बात नहीं। तो ये जो एंगल देख रहे हो ना, ये वाला एंगल, यही वाला एंगल है सॉलिड एंगल। आया समझ में? ये वाला एंगल हुआ सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल क्या होता है? तो बोलता है सॉलिड एंगल, ये वाला जो एरिया है ना, ये एरिया को हम ए से डिनोट कर देते हैं और इसका रेडियस को आर से डिनोट कर देते हैं। ये सॉलिड एंगल को ऐसे डिनोट करेंगे तो क्या होगा, एरिया बाय रेडियस का स्क्वायर होता है, एरिया बाय रेडियस का स्क्वायर, यानी सॉलिड एंगल को ओमेगा से डिनोट करेंगे, ए बाय आर स्क्वायर हो जाएगा, ए बाय आर स्क्वायर। अब अगर तुमसे पूछे कि solid angle at a point कितना बनेगा, ये समझ में आ रहा है ना, यहाँ पर जो सॉलिड एंगल है ना, ये बराबर ये वाला एरिया चाहे ये वाला एरिया डिवाइडेड बाय रेडियस का स्क्वायर। इसको ऐसे भी समझ सकते हो, हम लोग आइसक्रीम खाते हैं ना, आइसक्रीम देखो ये सुंदर सा चीज बताता हूँ, ये आइसक्रीम खाते हैं हम लोग, ऐसे ऐसे रहता है, उसका एरिया को ऐसे कर देता हूँ, मन करता है ना, अच्छा तो इसको कलर उजला वाला, उजला वाला आइसक्रीम है, देख रहे हो आइसक्रीम, यस। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट का एरिया, ये वाला पार्ट का एरिया कितना होगा, और डिवाइडेड बाय ये जो रेडियस है ना, ये दूरी, ये, ये जितना होगा, ये जितना होगा वही इतना होगा ना। तो ये वाला जो सॉलिड एंगल हुआ बराबर हुआ ये एरिया बटा दूरी का स्क्वायर। अब प्रश्न उठता है किसी पॉइंट पर सॉलिड एंगल टोटल कितना बनेगा, किसी पॉइंट पर टोटल सॉलिड एंगल कितना होगा। दूसरा फोटो से दिखाता हूं, इस पॉइंट पर टोटल सॉलिड एंगल कितना होगा, ये प्रश्न उठता है। ये, ये स्फीयर है नहीं, और स्फीयर के सेंटर पर टोटल सॉलिड एंगल कितना होगा, टोटल सॉलिड एंगल। तो ये वाला एरिया कितना है, एरिया, ये वाला एरिया कितना है, ये वाला एरिया है फोर पाई आर स्क्वायर. अच्छा, ये दूरी कितना है, रेडियस, ये रेडियस इसका आर है, तो सॉलिड एंगल बराबर क्या होगा? सॉलिड एंगल बराबर होगा एरिया बटा रेडियस का स्क्वायर। यानी ऐसे इमेजिन करो कि स्फीयर के सेंटर पर तुम खड़ा हो, ठीक, स्फीयर के सेंटर पर जब तुम खड़ा हो तो स्फीयर का टोटल एरिया कितना हो गया? फोर पाई आर स्क्वायर, नहीं total area four pi r square और रेडियस हुआ आर स्क्वायर, यानी टोटल सॉलिड एंगल कितना बन जाएगा? फोर पाई। अच्छा याद करना है, प्लेन एंगल किसी पॉइंट पर टोटल होगा टू पाई और किसी पॉइंट पर सॉलिड एंगल टोटल कितना होगा? फोर पाई। याद रहेगा ना, काम आने का चीज है, बहुत काम आता है। सीधा सीधा समझो ना, ये स्फीयर है, स्फीयर के सेंटर पर तुम बैठे हो तो पूरा का पूरा स्फीयर कितना एरिया बनाएगा? Four pi r square. याद रखना स्फीयर का सरफेस एरिया जो होता है ना फोर पाई आर स्क्वायर होता है, रेडियस हुआ आर तो आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट जाएगा, फोर पाई हो गया सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल के बारे में एक और कॉन्सेप्ट है जो कभी पूछेगा नहीं, देखते हैं कैसा। मान लेते हैं कि यहां पर हमको सॉलिड एंगल निकालना है ये वाला पार्ट के कारण, तो ये वाला पार्ट का रेडियस इस तरह से आएगा, रेडियस एरिया वेक्टर इसका किधर है? इधर है ना, एरिया वेक्टर मेरा इसका इधर है। एरिया वेक्टर क्या होता है? सरफेस का परपेंडिकुलर, ये जो देख रहे हैं ना सरफेस, उस सरफेस का परपेंडिकुलर इधर हुआ एरिया, और रेडियस वेक्टर किधर हुआ? इधर हुआ रेडियस वेक्टर आर। वेक्टर का थोड़ा थोड़ा आइडिया है, थोड़ा थोड़ा आइडिया है ना। तो रेडियस इधर है यानी रेडियल डायरेक्शन इधर है और एरिया वेक्टर इधर है, दोनों के बीच का एंगल है थीटा, ठीक। तो सॉलिड एंगल जो यहां पर बनेगा ना, यहां पर, यहां जो सॉलिड एंगल बनेगा, ये वाला सॉलिड एंगल को हम इस तरह से करेंगे तो याद रखना D A dot R by R cube, याद कर लेना। डिटेल में देखो तो क्या होगा, जिधर रेडियस है ना उसके तरफ इसका कंपोनेंट लेते हैं डी ए कॉस थीटा, तो D A cos theta into R. समझ में आ रहा है नहीं? थोड़ा समझा ही देता हूँ। D A, A dot B बराबर ए बी कॉस थीटा होता है, ले लिया, डिवाइडेड बाय आर क्यूब ले लिया। यहां से हुआ D A cos theta divided by R square. अच्छा, तो इसका मतलब एरिया का वो कंपोनेंट जो रेडियल डायरेक्शन में वो लेना है, यानी एरिया लेना है रेडियस का परपेंडिकुलर, यानी ये एरिया किसका है? ये है एरिया परपेंडिकुलर टू रेडियस। क्या है? Area perpendicular to radius.
और ये है रेडियस स्क्वायर। जैसे यहाँ क्या करते थे सॉलिड स्फीयर में, यहाँ पर क्या करते थे, यहाँ का परपेंडिकुलर हुआ ना, ये, ये रेडियस है तो रेडियस का पर, पूरा परपेंडिकुलर हुआ ये, तो ये पूरा परपेंडिकुलर एरिया कितना हो गया, four pi r square, four pi r square. तो सेंटर पर टो-, टोटल सॉलिड एंगल कितना बनेगा, रेडियस का परपेंडिकुलर बड़ा एरिया, रेडियस के परपेंडिकुलर में पूरा एरिया था ना four pi r square, yes. तो और पूरा रेडियस are था, इसीलिए सॉलिड एंगल पॉइंट पर फोर पाई बन रहा था। लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर अलग तरह का नहीं, लेकिन अगर पूछेगा कि यहां पर सॉलिड एंगल कितना होगा इस स्फीयर के, टोटल स्फीयर के द्वारा, यही डी ए कॉस थीटा का जो कंपोनेंट रेडियस का परपेंडिकुलर हुआ ना, रेडियस का परपेंडिकुलर, इसका मतलब इसी को इंटीग्रेट कर देंगे ना तो ये भी फोर पाई आ जाएगा। टेंशन नहीं लेने का, फिर से समझाता हूं मैं, किसी भी टाइप का शेप हो, चाहे स्फेरिकल शेप हो या चाहे नॉन स्फेरिकल शेप हो, उसके अंदर में कोई भी पॉइंट होगा तो उस पर टोटल का टोटल सॉलिड एंगल बराबर फोर पाई बनेगा। याद कर लेना इसको, चाहे स्फीयर का सेंटर हो चाहे इस तरह का कोई भी शेप हो, और उसके सेंटर पर अगर हम सॉलिड एंगल की बात करेंगे तो वो फोर पाई ही होगा। नहीं फील आई, फील आने की ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। स्फीयर के सेंटर पर टोटल सॉलिड एंगल कितना होता है, फोर पाई। तो उसी प्रकार से कोई भी शेप का सरफेस हो, उसके अंदर में कोई भी पॉइंट ले लेंगे तो वहां पर टोटल का टोटल सॉलिड एंगल फोर पाई ही होगा। उसको बनाएंगे कैसे, तो अगर ये छोटा सा सॉलिड एंगल अगर इतना है तो इसी को इंटीग्रेट कर दोगे तो ये एरिया कौन सा था, रेडियस का परपेंडिकुलर, तो रेडियस का परपेंडिकुलर जो एरिया है ना उसको इंटीग्रेट करेंगे तो इसका मतलब रेडियस के परपेंडिकुलर टोटल एरिया तो फोर पाई आर स्क्वायर ही ना होगा। अब फील आ रही है, और डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर, तो फोर पाई सॉलिड एंगल होगा। टेंशन नहीं लेने का, बाद में और समझ में आ जाएगा, अभी फिलहाल याद रख लेना इसको। अब हम लोग देखेंगे what are units and system of units. देखो दो बात है यहाँ पर, व्हाट आर यूनिट्स एक बात ये है, दूसरा है सिस्टम ऑफ यूनिट। दो चीज को हम लोग डील करेंगे, तो एक एक करके देख लेते हैं। हम लोग पहले देख लेते हैं यूनिट्स क्या होता है। ये क्या है, फिजिकल क्वांटिटी। फिजिकल क्वांटिटी में दो बात होगा, एक होगा एन और दूसरा होगा यू। अब सवाल उठता है एन क्या है, तो एन को बोलते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू। एन हुआ न्यूमेरिकल वैल्यू और यू क्या हुआ, यू हुआ एक यूनिट। यूनिट एक कंपैरिजन है, एक कंपैरिजन है, ऐसे समझो। और न्यूमेरिकल वैल्यू है कितना गुना यानी कितना टाइम्स unit है वो बताता है न्यूमेरिकल वैल्यू। शीट में दिया हुआ है, देख लोगे। अब एक क्वेश्चन होता है, जैसे कि है मास बराबर है 50 केजी, जैसे लेंथ है 10 मीटर है, तो ये क्या है, ये क्या है, ये दोनों unit है। इसका मतलब टोटल जो लंबाई है ना उसके एक unit का 10 गुना बड़ा है। ये टोटल, टोटल मास कितना है तो बोलता है उसका जो एक unit है ना उसका 50 गुना बड़ा है। यही बताता है unit, और न्यूमेरिकल वैल्यू बताता है कि unit का कितना गुना ज्यादा। तो अब हम लोग उसी को देखते हैं unit क्या होता है। Unit, unit of a physical quantity is a standard, standard अच्छा, used for the measurement of that physical quantity. Standard का मतलब हुआ, जैसे देखो यहाँ टाइम होता, टाइम, टाइम मान लेते हैं है कि 5 सेकेंड, ओके। तो ये जो देख रहे हो ना ये वाला ये 50 केजी, तो केजी हुआ मेरा वो स्टैंडर्ड जो कि मास जैसे फिजिकल क्वांटिटी को के मेजरमेंट में इस्तेमाल किया जा रहा है। लेंथ के लिए स्टैंडर्ड क्वांटिटी क्या इस्तेमाल किया जा रहा है, मीटर, और टाइम के लिए स्टैंडर्ड क्या है, सेकेंड है। इसी को बोलेंगे unit. ये समझ में स्टैंडर्ड का मतलब यही हुआ स्टैंडर्ड। टाइम के लिए सेकेंड हो गया, लेंथ के लिए मीटर हो गया, मास के लिए केजी हो गया। डिफिनेशन में मत फंसो, डायरेक्ट इसको समझो। 50 केजी में केजी हुआ unit, 10 मीटर में मीटर हुआ unit, 5 सेकेंड में सेकेंड हुआ unit. ये हुआ न्यूमेरिकल वैल्यू। अब एक क्वेश्चन है कि सिस्टम ऑफ unit, unit तो देखा, सिस्टम ऑफ unit के बारे में अब समझेंगे। अब ये सिस्टम ऑफ unit क्या है, अब हम लोग देखेंगे what are units and system of units. क्या था ना कि शुरुआती दिनों में, अब तो ये सब हम लोग नहीं चलाते हैं, हम लोग एसआई सिस्टम चलाते हैं। शुरुआती दिनों में तीन तरह का सिस्टम यूज होता था। एफपीएस यानी फुट पाउंड सेकेंड, सीजीएस मतलब सेंटीमीटर ग्राम और सेकेंड, एमकेएस मीटर किलोग्राम सेकेंड। अब एक एक को हम अलग-अलग करके देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि एफपीएस क्या होता है। अब देखो एफपीएस, एफपीएस मतलब F belongs to foot, P belongs, belongs to pound और एस बिलोंग्स टू सेकेंड। अब देखो फुट को एफटी में डिनोट करते हैं, जिसको हम लोग फीट बोलते हैं, फुट, और ये हुआ पाउंड, पी से डिनोट करेंगे और टाइम को सेकंड एस से डिनोट करेंगे। बहुत बढ़िया, इसको याद कर लेना। एक मीटर बराबर, एक मीटर बराबर थ्री पॉइंट देखो टू एट है, three point two eight feet, याद रखना। एक पाउंड बराबर three point two eight feet और एक केजी बराबर, इसको याद कर लेना, एक केजी बराबर, देखो यहाँ पर एक केजी बराबर two point two zero pound, 2.2 पाउंड याद कर लेना। पाउंड को पी से भी डिनोट कर सकते हैं। सीजीएस में क्या होगा? सीजीएस, सी मतलब सेंटीमीटर, सी मतलब सेंटीमीटर और जी मतलब ग्राम और एस मतलब सेकेंड। सेंटीमीटर को सीएम से डिनोट करेंगे और ग्राम को जी से और सेकेंड टाइम को सेकेंड से एस से करेंगे। ये हमारा सीजीएस है। बच गया कौन? अब बच गया एमकेएस सिस्टम। एमकेएस सिस्टम में लेंथ को हम लोग डिनोट करेंगे, लेंथ को मीटर में, मास को किलोग्राम में, टाइम को सेकेंड में। मीटर को एम से डिनोट करेंगे, सिंबल है, और किलोग्राम को केजी से और सेकेंड को एस से डिनोट करेंगे। ये था मेरा तीन तरह का सिस्टम। एक कौन कौन था? एक आया एफपीएस आया, फुट पाउंड सेकेंड, दूसरा आया सीजीएस और तीसरा कौन सा आया? MKS system. लेकिन दिक्कत क्या हुआ ना, तीनों लोग अगर एक जगह जमा होंगे तो ये लेंथ को बोल रहा है फुट, ये बोल रहा है सेंटीमीटर, ये बोल रहा है मीटर। अब अगला आदमी कंफ्यूज कर जाएगा कि क्या बोले। तो इसीलिए जानते हो क्या हुआ, एसआई सिस्टम आया, एसआई सिस्टम आया और पूरे दुनिया के लिए एक ही तरह का बोला कॉन्सेप्ट को यूज कर। इससे हमारा काम बहुत आसान हो गया। क्या आसान हो गया? ऐसे समझो ना, एफपीएस में लेंथ को कोई फुट बोल रहा था, सीजीएस में सेंटीमीटर बोल रहा था और एमकेएस में मीटर बोल रहा था। यानी एक ही चीज को अलग-अलग बात बोला जा रहा था। बोला नहीं, अब हम लोग लेंथ है तो उसको एक ही चीज बोलेंगे, एक ही चीज बोलेंगे, वो होगा मीटर। सब उसी को बोलेंगे एसआई सिस्टम, यानी स्टैंडर्ड इंटरनेशनल, यानी international system of unit. Length को बोलेंगे एम, सबको वही बोलना है। ऐसा नहीं कि तुम यूके में रहते हो तो फुट बोलोगे, सब तुमको भी मीटर ही बोलना है। यूएस में रखते हो, यूके में रहते हो, अमेरिका में रहते हो, इंडिया में रहते हो, सबको लेंथ को क्या बोलना है? मीटर बोलना है। टाइम को सेकेंड, मास को किलोग्राम यानी केजी, टेम्परेचर को टी नहीं, टी नहीं केल्विन, के से डिनोट करेंगे। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल से, लुमिनस इंटेंसिटी को कैंडेला या सी से डिनोट करेंगे। करंट को एम्पियर या ए से डिनोट करेंगे। तो ये सबका मत हो गया और बोला अब हम लोग सारे के सारे लोग F P S, C G S, M K S को हटाओ और ये इसी को यूज करेंगे। तो वर्तमान समय में पूरे विश्व में एसआई सिस्टम ही चलता है। क्लियर हो गया? What are dimensions and their symbols? क्या? यस, डायमेंशन का जन्म हुआ तो और भी यूनिट्स को एक्सप्लेन करना इजी हो गया, फिजिकल क्वांटिटी को एक्सप्रेस करना और आसान हो गया। कैसे समझते हैं? जैसे देखो, जैसे देखो ये लेंथ है, लेंथ है जैसे कि यहां से यहां एक मीटर है, वन मीटर लंबाई, तो यहां पर मीटर के पावर वन है, अब देखो यहाँ एरिया है, तो एरिया में ये लंबाई हम मान लेते हैं वन मीटर है और ये लंबाई भी हम मान लेते हैं वन मीटर। तो एरिया कितना हो गया, एरिया एरिया हो गया हमारा one metre into one metre, यानी वन मीटर इंटू हो गया वन मीटर, लंबाई गुना चौड़ाई, यानी वन मीटर स्क्वायर। यहां पर देखो वॉल्यूम हो गया, जैसे कि हम मान लेते हैं इसको वन मीटर है, इसको भी हम मान लेते हैं वन मीटर है और इसको भी हम मान लेते हैं वन मीटर। तो वॉल्यूम कितना हो गया मेरा, वॉल्यूम वन मीटर गुना वन मीटर गुना वन मीटर, यानी वन मीटर क्यूब आया। अच्छा, तो प्रश्न उठता है कि dimension क्या होता है। ये जो देख रहे हो ना, ये, ये इसी को dimension बोलते हैं, dimension, इसी को बोलेंगे dimension. अच्छा, यानी फिजिकल क्वांटिटी के ऊपर में जो पावर आएगा ना, उसी पावर को बोलेंगे dimension. जैसे इसी को बोलेंगे, इसीलिए इसको बोलते हैं one D, two D, dimension दो हो गया, थ्री डी, dimension थ्री हो गया, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, यानी इसको थ्री डी बोलेंगे। यानी फिजिकल क्वांटिटी को जो पावर से रेज किया जाता है ना, उसी को बोलते हैं dimension. इसलिए अब देखो कि dimension का डिफिनेशन हम, अब हम लोग सही सही कर देंगे। लिखा हुआ power to which physical quantity must be raised in order to obtain the unit of given quantity. जैसे थी एरिया का क्या आया था, एरिया का आया था वन मीटर आया था, स्क्वायर आया था, तो ये मेरा एरिया का dimension था। जैसे वॉल्यूम में क्या आया था, वन मीटर क्यूब, लेंथ में क्या आया था, वन मीटर, वन समझ सकते हैं। ये जो पावर देख रहे हो ना, वही लिखा हुआ है, power to which physical quantity must be raised in order to obtain, obtain मतलब प्राप्त करना, unit of given quantity, यानी गिवन किसी दिए हुए क्वांटिटी का unit प्राप्त करने के लिए फिजिकल क्वांटिटी को जिस पावर से रेज करेंगे ना, वही हुआ मेरा dimension. अब सवाल है उसका सिंबल कैसे इस्तेमाल करेंगे, symbols of symbols for dimension. तो सबसे पहले सिंबल्स को एल एम टी या एम एल टी से इस्तेमाल करेंगे, यानी लेंथ को, मास को एम से करेंगे, लेंथ को एल से करेंगे, टाइम को टी से करेंगे, इस तरह से टेम्परेचर को के से करेंगे, एम्पियर को, करंट को ए से करेंगे, कैंडेला को सी डी से करेंगे। वेरी गुड।
मोल को एमओएल से करेंगे और इस तरह से ऐसे ऐसे करके ब्रैकेट में करके इस्तेमाल करते हैं, इस तरह से ब्रैकेट में डाल के। कुछ एग्जाम्पल से समझाते हैं तुमको और अच्छा से समझ में आएगा। देखे ना M L T L M T इस तरह से, इस तरह से ब्रैकेट डाल देना इस तरह से, जिसका भी dimension लिखेंगे। अब देखते हैं कि कैसे लिखा जाएगा कुछ एग्जाम्पल से। जब तक एग्जाम्पल नहीं करेंगे तब तक पूरी फील नहीं आएगी। तो करते हैं हम लोग एग्जाम्पल। एग्जाम्पल करने से पहले हम लोग कैसे सिंबल को इस्तेमाल करेंगे वो हम लोग ठीक से देख लेते हैं। जैसे जहां लेंथ आएगा ना, लेंथ, तो लेंथ का dimension हुआ एल, एल सिंपली एल भी लिख सकते हो, लेकिन किसी किसी को इससे मन नहीं भरता है तो क्या करते हैं, एम पे पावर जीरो, मतलब एम का कुछ नहीं, एल का वन और टी का जीरो। जैसे कि मास है, मास का एम हो गया तो एम का वन है, बाकी का जीरो। जैसे टाइम है तो एम का जीरो, एल का जीरो, टी का वन, या सीधा सीधी टी कर सकते हैं जैसे इसका एम किए थे। टेम्परेचर है तो सीधा सीधी केल्विन कर सकते हैं, बाकी सब क्या हुआ, केल्विन पावर वन हो गया, बाकी सब जीरो जीरो। या कह सकते हो इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट का क्या हुआ, एम्पियर हो गया, बाकी सब M zero, L zero, T zero, K zero, A का वन आया। तो यहाँ एक एम्पियर या आई या ए से डिनोट करते हैं करंट को। अब देखो लुमिनस इंटेंसिटी को क्या सी डी से करेंगे, सी डी से या करेंगे सी से, कैंडेला। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को क्या करेंगे, मोल से डिनोट करेंगे। प्रॉब्लम बनाने से पहले कुछ कॉन्सेप्ट को हम लोग सीख लेते हैं जो प्रॉब्लम बनाने में मदद करेगा। जैसे बोलेगा लेंथ, जैसे बोलेगा लेंथ, क्या बोलेगा, लेंथ का dimension, dimension बोलेगा तो ऐसे कर देंगे, लेंथ का dimension हो गया। जैसे बोलेगा हाइट का dimension, जैसे बोलेगा विड्थ का dimension, dimension मतलब ऐसे ऐसे कर देंगे। जैसे बोलेगा रेडियस का dimension, ऐसे कर दिया। डिस्टेंस का dimension, डिस्प्लेसमेंट का dimension, जैसे बोलेगा डायमीटर। अब देखो ये सारा का सारा, ये सारा का सारा एक प्रकार का तो लेंथ ही ना है। यस, ये सब का सब एक प्रकार का लेंथ है। यानी हाइट का dimension भी एल होगा, लेंथ का dimension भी एल लिखेंगे, विड्थ का dimension भी एल लिखेंगे, रेडियस का dimension भी एल लिखेंगे, डिस्टेंस का dimension भी एल लिखेंगे, डिस्प्लेसमेंट का dimension भी एल लिखेंगे और डायमीटर का dimension भी एल लिखेंगे। ये बात समझ में आ रही है? बिल्कुल। यानी सब काइंड्स ऑफ लेंथ है, यानी एक प्रकार का सब लंबाई ही है, तो सब का dimension एल लिखेंगे। क्लियर? अब है कि कैसे हम dimension लिखेंगे किसी डिराइव्ड क्वांटिटी का, वो देखते हैं। कुछ स्टेप्स है, उस स्टेप्स को अगर फॉलो करेंगे तो जल्दी जल्दी सवाल बन जाएगा। स्टेप्स वन क्या है? बोलता है पहले फॉर्मूला लिखो, पहले फॉर्मूला।
यानी पहले फॉर्मूला लिख देंगे किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का, यानी किसी डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी का पहले फॉर्मूला लिख देंगे। दूसरा स्टेप में एसआई unit लिख देंगे, फिर एसआई unit, और तीसरा स्टेप में अब लिखेंगे dimension. सब के लिए इसी का इस्तेमाल करेंगे। जैसे क्वेश्चन है फाइंड dimension ऑफ एरिया, उसमें उस कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे। पहला काम क्या करेंगे, एरिया का हम लोग फॉर्मूला लिख देंगे, फॉर्मूला। तो एरिया कितने तरह का होता है, बहुत तरह का एरिया होता है। तो एरिया एक रेक्टेंगल का हो सकता है, एरिया एक सर्किल का हो सकता है, एरिया एक स्फीयर का हो सकता है ना, एरिया एक स्फीयर का हो सकता है। अब देखो ये जो रेक्टेंगल है इसका एरिया, इसका लंबाई एल मान लेते हैं, चौड़ाई को बी मान लेते हैं, तो इसका एरिया बराबर ए लिख देता हूं। एरिया बराबर क्या होगा, लंबाई गुना चौड़ाई हो जाएगा। यानी फॉर्मूला अलग होने के बावजूद भी dimension एक ही होगा, उसी को अभी समझा रहा हूं मैं। अब देखो ये सर्किल है, सर्किल का रेडियस मान लेते हैं आर है, तो इसका एरिया बराबर क्या होगा, इसका एरिया बराबर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। अब इसका एरिया क्या होगा पता है, स्फीयर का एरिया क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, पता है surface area four pi r square, जहां आर उसका रेडियस है। बिल्कुल सही। अब प्रश्न उठता है कि इसका dimension क्या होगा, तो dimension लिखेंगे ऐसे, ए लिख देंगे और ऐसे लिख देंगे, इसका मतलब एरिया का dimension. इस फॉर्मूला से लंबाई और चौड़ाई दोनों का dimension का ऐसे कर देंगे। अब देखो एल का dimension ऐसे, बी का dimension ऐसे। अब एल का dimension एल होगा और बी का dimension भी एल ही होगा। क्यों? ये dimension है ना, क्या कर दिया ना, सब काम को और आसान कर दिया। यानी लेंथ टाइप का चीज जहां पर होगा ना, सब एल से डिनोट होगा। रेडियस हो, डायमीटर हो, हाइट हो, विड्थ हो, लेंथ हो, ब्रेड्थ हो, थिकनेस हो, सब के लिए एल का इस्तेमाल किया गया है। तो यहां पर क्या हो गया, एल हो गया टू, ये हो गया एरिया का dimension. बात होगी क्लियर। अब यहां पर देखो सर्किल का अगर एरिया है, यहां पर क्या बोलते हैं, एरिया का dimension बताओ। ये नहीं बोला था कि रेक्टेंगल है कि स्क्वायर है कि सर्किल है कि स्फीयर है, तो हमने सबका फॉर्मूला लिख दिया। हम तो ठहरे स्मार्ट है ना। तो इसका dimension क्या होगा, इसका dimension ये रहा, इसका dimension पाई का और आर स्क्वायर दोनों का dimension होगा। अच्छा, अब सवाल उठता है कि पाई का dimension क्या होगा और आर स्क्वायर का dimension क्या होगा। याद रखना पाई जो है ना कोई फिजिकल क्वांटिटी नहीं, एक कांस्टेंट है, तो ये सब होता है डायमेंशन लेस।
डायमेंशन लेस, और डायमेंशन लेस का मतलब हुआ इसको वन डिनोट मान लेंगे, वन। तो यानी ये कितना हो गया, ये हो गया वन, और ये क्या हो गया, एल पे पावर दो हो गया, यानी कुल मिला के मेरा इसका डायमेंशन हो गया एल पे पावर टू, यानी टू हो गया एरिया का डायमेंशन वहां पर। अब इसमें क्या होगा, बहुत आसान है, एरिया का डायमेंशन ए ले लेंगे, अब ये फोर पाई का डायमेंशन वन आ जाएगा क्योंकि ये डायमेंशन लेस होगा और यहाँ आर स्क्वायर है, तो इसका तो डायमेंशन लेस हो जाएगा ना, डायमेंशन लेस मतलब वन, तो इसका वन हो गया और इसका वन हो गया ये, और ये एल पे पावर are हुआ रेडियस, उस पे पावर दो, यानी इसका डायमेंशन हो गया एल पे पावर टू। ये हुआ मेरा डायमेंशन इसके एरिया का। तो कुल मिला के क्या हुआ समझ में, एक नंबर और दो नंबर और तीन नंबर, तीनों में एरिया का एक ही डायमेंशन आया एल पे पावर टू। इसका मतलब हुआ कि किसी भी जे-, जिसका एरिया लिख, जिसका डायमेंशन लिखना हो उसका कोई भी फार्मूला क्यों ना हो, डायमेंशन एक ही होगा। यही तो ब्यूटीफुलनेस है डायमेंशन का, कि कोई भी फार्मूला लिखो उसका डायमेंशन जो है ना एक ही आएगा। तो पहला स्टेप में क्या था, एरिया का हम लोग फार्मूला लिख देंगे, दूसरा में एसआई unit लिख देंगे, तीसरा में उसका डायमेंशन लिख देंगे, तुरंत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, है ना, खुद से ट्राई, वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई करोगे पक्का। अब अगला सवाल है find the dimension of volume. Volume, अब देखो वॉल्यूम तो बहुत प्रकार का हो सकता है, इस तरह का हो सकता है, नहीं देखो ये क्या चीज का वॉल्यूम है, ये लिया क्यूब, क्यूब का वॉल्यूम हो सकता है, इसको मान लेते हैं लंबाई, इसको मान लेते हैं चौड़ाई, इसको मान लेते हैं ऊंचाई। तो इसका वॉल्यूम बराबर क्या होगा, वॉल्यूम बराबर पहले फार्मूला लिखते हैं लेंथ ब्रेड्थ हाइट। लेंथ को एल माने, ब्रेड्थ को बी माने, हाइट को यानी L into B into H हो गया इसका। तो इसका हम लोग डायमेंशन लिखेंगे ऐसे ऐसे करके, तो इसका मतलब हुआ इस एल का डायमेंशन, बी का डायमेंशन और एच का डायमेंशन। अब संजोग से अभी तुरंत सिखाए थे, एल का डायमेंशन एल होगा, ब्रेड्थ का डायमेंशन भी एल होगा और हाइट का डायमेंशन भी एल होगा। तो यहाँ पर एल पे पावर एक यहाँ है, एक यहाँ है और एक यहाँ है, तीनों पावर जुड़ जाएगा ना, तो एल पे पावर थ्री हो जाएगा। ये हो गया वॉल्यूम का डायमेंशन। आया समझ में? ये क्या था, क्यूब था ना, क्यूब का वॉल्यूम हम लोग कर रहे थे। लेकिन अगर बोलता कि यही वॉल्यूम स्फीयर का होता, जैसे ये स्फीयर लेते हैं, और इस स्फीयर का वॉल्यूम करते हैं। वॉल्यूम बराबर क्या होगा, four by three pi R cube होता है इस स्फीयर का वॉल्यूम। अब बोलता है इसका dimension बताओ, तो इसका dimension क्या करते हैं, फोर बाय थ्री पाई, इसका dimension ले लेते और आर क्यूब का dimension ले लेते। तो ये तो dimension लेस न होगा, बताए थे ना कांस्टेंट का dimension physical constant का फिर होगा, बाद में करेंगे। कांस्टेंट कोई भी होगा ना तो वो dimension लेस होगा, और dimension लेस मतलब उसका dimension वन, सीधा सीधी वन मान लेंगे ना इसको। और आर पे पावर थ्री, आर मतलब रेडियस, रेडियस मतलब एल, एल पे पावर थ्री, यानी इसका dimension हो गया एल पे पावर थ्री। समझ में आया? समझ में कुछ कुछ तो फील आना स्टार्ट हो गया होगा। सीट को सामने रखे हो ना, हाँ जल्दी जल्दी समझ में आएगा। तो सीट को सामने में रखना है, कोई दिक्कत होगा तो पूछना है, कैसे पूछोगे सोच लो। अब है क्वेश्चन कि find the dimension of speed. तो स्टेप नंबर वन में हम लोग ने क्या दिखा था, स्टेप वन में, स्टेप वन में देखे थे कि फॉर्मूला लिख देना है पहले। स्पीड बराबर क्या होगा, ध्यान से देखना है, स्पीड बराबर डिस्टेंस बटा टाइम होगा। पहला स्टेप, पहला स्टेप में क्या था, स्पीड का फॉर्मूला लिख देना, और दूसरा स्टेप है उसका, उसका हम लोग unit लिख देंगे, SI unit. Step number two में एसआई unit. तो स्पीड को भी से डिनोट कर देते हैं, और डिस्टेंस का एसआई unit क्या होता है, मीटर, और टाइम का एसआई unit क्या होता है, सेकेंड। अब उसका हम लोग dimension लिखेंगे स्टेप नंबर थ्री में। स्टेप आया थ्री, इससे क्या होगा ना, आसान हो जाएगा, कोई भी चीज में तुमको टेंशन नहीं होगी। भी बराबर एम का dimension लेंगे और नीचे में एस का dimension लेंगे। एम यहां पर क्या है, मीटर है, मीटर मतलब एल से डिनोट करेंगे, ठीक है। और एस क्या है, सेकेंड, तो टी से डिनोट करेंगे। तो यहां क्या होगा, एल टी पे पावर माइनस वन, ये एल टी पे पावर माइनस वन हो गया स्पीड का dimension. अब बोलता है कि वेलोसिटी का dimension बताओ क्या होगा, तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, वेलोसिटी बराबर क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम। पढ़ा होगा ना, नाइन्थ क्लास में बच्चा पढ़ता है। डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम बराबर वेलोसिटी होता है। अच्छा, एक तरह से ये भी हो गया मीटर पर सेकेंड, और मीटर का dimension यानी वेलोसिटी का अगर हम dimension लेना चाहेंगे, वेलोसिटी का dimension लेना चाहेंगे तो ये भी है मीटर यानी एल और सेकेंड का हो गया टी, तो ऊपर जाएगा एल और टी पे पावर वन ना हुआ, तो ऊपर जाएगा तो टी पे पावर माइनस वन हुआ, यही इसका dimension हो गया। चाहो तो ऐसे लिख दो अलग अलग।
या ऐसे लिख दो एल टी पे पावर माइनस वन, यानी स्पीड का जो dimension होगा वही वेलोसिटी का dimension होगा। धीरे धीरे फील आएगी, नहीं आ रही है तो आएगी, जरूर आएगी। लिखा हुआ है डेंसिटी का dimension क्या होगा। अब हम लोग फटाफट करते जाएंगे। डेंसिटी बराबर मास बटा वॉल्यूम। स्टेप वन में क्या करेंगे, फॉर्मूला लिखेंगे, डेंसिटी बराबर मास बटा वॉल्यूम, ठीक बात। स्टेप टू में क्या करेंगे, लिख लेंगे क्या, हम लोग इसका लिख लेंगे एसआई unit. मास का हो गया केजी और वॉल्यूम का हो गया मीटर क्यूब, केजी पर मीटर क्यूब, डेंसिटी बराबर हो गया। और स्टेप नंबर तीन में क्या करेंगे, डेंसिटी का dimension निकालेंगे। डेंसिटी का dimension मतलब केजी क्या हुआ, केजी हो गया एम नहीं, और मीटर क्यूब मतलब एल पे पावर थ्री, तो यानी हो गया एम नीचे है, एल पे पावर थ्री नीचे है, ऊपर जाएगा तो एल पे पावर माइनस थ्री, यानी एम एल पे पावर माइनस थ्री, ये वाला आंसर हो जाएगा, ये डी नंबर। हम्म, नेक्स्ट, अब यहाँ है मोमेंटम। मोमेंटम का क्या करेंगे, देखो मोमेंटम बराबर पी से डिनोट करेंगे मोमेंटम को, एम इंटू we होता है। फॉर्मूला हुआ मोमेंटम पी बराबर एम इंटू we. M है मास, अब वी है वेलोसिटी। एम यहां पर क्या है मास, अब वी क्या है वेलोसिटी, पी है मोमेंटम। अब मोमेंटम का अगर हमको dimension निकालना होगा तो क्या करेंगे, मास का dimension हुआ एम, पहले से पता है। अब वेलोसिटी का dimension पहले से पता चल चुका है ना, मीटर पर सेकेंड होता है तो L T minus one metre बटा सेकेंड यानी एल बटा T, L T minus one, तो इसका हो जाएगा M L T minus one. ये हो गया momentum, mass into velocity, M L T minus one. आ रही है फील, आना स्टार्ट हो रहा। नेक्स्ट, dimension ऑफ एक्सेलरेशन क्या होगा, देखो सबका फॉर्मूला जानना जरूरी है। स्टेप नंबर वन में एक्सेलरेशन का क्या होता है फॉर्मूला, एक्सेलरेशन बराबर होता है, ये एक्सेलरेशन बराबर समझना है change in velocity divided by total time. तो चेंज इन वेलोसिटी एक तरह से काइंड ऑफ वेलोसिटी है, वेलोसिटी का प्रकार हुआ ही, काइंड ऑफ वेलोसिटी हुआ ना। और टोटल टाइम क्या हो गया, टाइम हो गया सेकेंड, तो यानी इसका जो unit आएगा स्टेप टू में, स्टेप टू में हम लोग क्या करेंगे, unit लिख देंगे। तो ये हुआ ऊपर में मीटर पर सेकेंड और डिवाइडेड बाय सेकेंड हो गया, तो कुल मिला के हो गया मीटर बटा सेकेंड का स्क्वायर। अब एक्सेलरेशन का dimension लिखेंगे, एक्सेलरेशन का जब dimension लिखेंगे तो m है मीटर, मीटर का हो गया L, और s है सेकेंड, सेकेंड का हो गया t, t पे पावर टू, t हो गया L t पे power minus two, metre पर सेकेंड स्क्वायर, मीटर बटा सेकेंड स्क्वायर, मीटर का हो गया L और सेकेंड का हो गया t, L बटा टी स्क्वायर यानी L हो गया और टी स्क्वायर हो गया, L T minus दो हो गया। फोर्स का कैसे करेंगे, बहुत आसान है। स्टेप वन, फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन, सबको पता है ना, ये तो बहुत दिन से पता है। मास इंटू एक्सेलरेशन, मास यानी फोर्स, मास का हो गया केजी और एक्सेलरेशन का हो गया मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ध्यान से देखना, ये था एफ, तो एफ का dimension लिखना है हमको, है ना। अब देखो किलोग्राम का हो गया केजी, केजी का हो गया, केजी का हो गया एम, मास एम हो गया और मीटर का एल हो गया और सेकेंड का हो गया टी पे पावर टू, तो ये हो गया एम एल, ये टी पे पावर दो अगर ऊपर जाएगा तो M L T minus two. ऐसे देखो ना, मास का है एम और एक्सेलरेशन का एल टी माइनस टू, तो इसका हो जाएगा ना M L T minus two, हो जाएगा ना, यस हो जाएगा। नेक्स्ट, अब देखो कुछ कुछ चीज है जिसका dimension एक जैसा होता है। सबसे पहले देखो वर्क का dimension क्या होता है, वर्क, वर्क जानते हो क्या होता है? वर्क बराबर होता है force dot displacement, force dot displacement. ये सब फॉर्मूला तुमको याद करना पड़ेगा। तो सबसे पहला काम क्या था, फॉर्मूला लिख देना है, और दूसरा काम क्या है, dimension. वर्क का dimension क्या होगा, वर्क का dimension हो जाएगा फोर्स। अब फोर्स का dimension हो जाएगा M L T minus two, force का dimension हो गया नहीं, और डिस्प्लेसमेंट का dimension कितना हो गया, एल हो गया। तो कुल मिला के कितना हो जाएगा, एम एल पे पावर टू, यहाँ एक पावर और यहाँ एक पावर, तो एल पे पावर टू हो जाएगा और टी पे पावर माइनस टू हो जाएगा, M L two T minus two. Work का भी वही होगा, एनर्जी का भी वही होगा, काइनेटिक एनर्जी का भी वही होगा, पोटेंशियल एनर्जी का भी वही होगा। टॉर्क अगर होता तो टॉर्क बराबर भी क्या होता है, force into perpendicular distance, torque का भी वही हो जाता है। यानी सबका एक ही फॉर्मूला होगा और सबका सॉरी सबका एक ही dimension होगा, फॉर्मूला सबका अलग अलग होगा, लेकिन जहां तक dimension की बात होगी ना, सबका dimension एक जैसा होगा। समझ में आ रही है ना, कुछ कुछ फील आ रही है, आ जाएगी धीरे धीरे। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का dimension क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को डिनोट करेंगे म्यू से। याद रखना म्यू बराबर होता है speed of light in air और to the speed of light in medium. याद रखना speed of light in medium. आगे सीख जाएँगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, लाइट से रिलेटेड है। तो इसका मतलब हुआ स्पीड ऑफ लाइट सी और नीचे में स्पीड ऑफ लाइट भी हो गया, यानी ये भी हो गया मीटर पर सेकेंड। अच्छा, ये भी हो गया मीटर पर सेकेंड, तो बराबर क्या हो गया? बराबर हो गया यूनिटलेस, यूनिट लेस। अगर ये यूनिट लेस है तो क्या ये डायमेंशन लेस भी होगा? <laughs> ये डायमेंशन लेस भी है। एक बात ध्यान रखना, यूनिट लेस होगा तो डायमेंशन लेस जरूर होगा, लेकिन डायमेंशन लेस होगा तो जरूरी नहीं है कि यूनिट लेस होगा। तुमको पता है ना, नीट में पूछा हुआ है 2022 में क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन है दिखाता हूँ, अभी फिलहाल एक दो और देख लेते हैं। नीट का क्वेश्चन देख ही लेते हैं, क्या है नीट का सवाल। जैसे देखो था सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल था, पूछ सॉलिड एंगल था, ठीक है। क्या सॉलिड एंगल का यूनिट होता है? होता है। यूनिट क्या होता है? स्टेरेडियन। लेकिन डायमेंशन क्या होगा सॉलिड एंगल का? सॉलिड एंगल का डायमेंशन क्या होगा? सॉलिड एंगल बराबर होता है, क्या होता है? एरिया बटा रेडियस का स्क्वायर, याद है ना, एरिया बटा रेडियस का स्क्वायर, यस, यानी ए बाय आर स्क्वायर था। अच्छा, एरिया का यूनिट हुआ मीटर स्क्वायर और इसका भी यूनिट हुआ मीटर स्क्वायर, तो कुल मिला के क्या हो गया, यानी ऊपर का डायमेंशन हो गया एल पे पावर टू, इसका डायमेंशन हो गया एल पे पावर टू और इसका भी डायमेंशन हो गया एल पे पावर टू। अच्छा, ये तो डायमेंशन लेस हो गया, यानी सॉलिड एंगल ऊपर में एरिया था तो एरिया का डायमेंशन एल पे पावर टू और नीचे में रेडियस, रेडियस का डायमेंशन एल है, पावर टू है तो एल पे पावर टू। तो इसका मतलब सॉलिड एंगल में यूनिट तो होता है लेकिन उसका डायमेंशन नहीं होता है। यही था क्वेश्चन नीट का, नीट 2022 का यही क्वेश्चन था, यही पूछा था कि सॉलिड एंगल में यूनिट होता है, डायमेंशन नहीं होता है, डायमेंशन होता है, यूनिट नहीं होता है, दोनों होता है, दोनों में से कोई नहीं होता है। तो क्वेश्चन क्लियर है ना। नेक्स्ट, अब अच्छा सवाल आया, find the dimension of universal gravitational constant, यानी फिजिकल कांस्टेंट, सारे कांस्टेंट का डायमेंशन लेस नहीं होता है, डायमेंशन लेस नहीं होता है, जितना भी फिजिकल कांस्टेंट है उसका डायमेंशन होता है, जैसे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। तो सवाल उठता है कि ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट होगा तो फॉर्मूला पहले जानना पड़ेगा ना, तो तुमको तो पता है ना इसके बारे में, इसके बारे में याद है कि नहीं? पहचानो कौ-, कौन है?
देखो देखो यहाँ एक साहब है बैठे हैं यहाँ पर कुर्सी लगा के किताब पढ़ रहे हैं। कौन है ये? और इससे गिर रहा है ये। अच्छा ये एप्पल है। अच्छा एप्पल के पेड़ से एप्पल गिर रहा है, तो एप्पल के पेड़ से मैंगो गिरेगा क्या? तो ये पहचान में आ गया कौन है, न्यूटन साहब है। नहीं, कौन है ये? न्यूटन साहब है। थोड़ा अच्छा से साहब को लिख देता हूं मैं, न्यूटन साहब, साहब साहब। न्यूटन साहब ने लॉ दिया, यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation. वो बोले कि अगर एक मास ये है और एक मास ये है तो इस यूनिवर्स में दो मास हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा। क्या करेगा? इस यूनिवर्स में दो मास हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा और जितना फोर्स से ये करेगा उतने से ये करेगा। इसको एफ लिख दिया और इसको एफ लिख दिया और बोले वो जो एफ होगा ना वो होगा एफ बराबर जी, इसका मास हम मान लेते हैं एम वन और इसका मास हम मान लेते हैं एम टू। तो वो जो फोर्स होगा ना वो होगा G into M one into M two divided by R square. और जहां इस जी को बोलते हैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। तो जी बराबर क्या आएगा? जी बराबर क्या होगा? इसको इधर करेंगे तो एफ आर स्क्वायर आएगा और नीचे में आएगा M one into M two. अच्छा, तो अब सवाल है कि जी का dimension क्या होगा? तो जी का dimension का मतलब एफ का dimension, आर स्क्वायर का dimension, एम वन का dimension, एम टू का dimension, एफ क्या है? फोर्स है। तो फोर्स का dimension हम लोग पढ़ लिए हैं M L T minus two, force का dimension याद है? याद हो जाएगा धीरे धीरे। और आर स्क्वायर का dimension क्या होगा? एल पे पावर टू हो जाएगा। अब ये एम है मास यानी केजी, इसका केजी यानी इसका dimension होगा एम और इसका dimension होगा एम। ठीक बात। अब देखो एक एम से एक एम कट गया, एक एम बचा नीचे, एम पे पावर वन नीचे है, ऊपर जाएगा तो एम पे पावर माइनस वन बचेगा। अब देखो एल पे पावर यहाँ एक है और एल पे पावर दो है, तो एल पे पावर कितना होगा? थ्री हो जाएगा। अब देखो टी पे पावर माइनस दो है और कहीं टी नहीं है, तो इसका मतलब हुआ इतना M minus one L three T पे power minus two, M पे पावर माइनस वन एल पे पावर थ्री और टी पे पावर माइनस दो। याद रहेगी तो अच्छी बात है, नहीं रहेगी तो कोई बात नहीं, सब याद हो जाएगा धीरे धीरे। लिख ऐसे करके हम लोग किसी का भी dimension बना सकते हैं। समझ में आ रहा है ना?
इस तरह से हम लोग किसी भी फिजिकल कांस्टेंट का dimension निकाल सकते हैं, बशर्ते कि फॉर्मूला याद रहे। अब ये फॉर्मूला कैसे याद रहेगा? तो जब तक पूरा physics नहीं पढ़ोगे तब तक ये फॉर्मूला पूरे physics वाला तो याद रहेगा नहीं। इसलिए unitanddimension का जो कॉन्सेप्ट है ना, पूरा physics जब पढ़ लोगे तभी आप पूरी तरह से एक्सपर्ट बन पाओगे। तो अभी आप इसका बेसिक समझ लो और उसके बाद जैसे जैसे चैप्टर आएंगे उसमें हम dimension को बताते जाएंगे और धीरे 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 पूरा कंट्रोल आ जाएगा dimension पर, ठीक है ना। अब है प्लांक्स कांस्टेंट का dimension कैसे निकालेंगे। स्टेप वन, ई बराबर होता है एच इंटू एफ, पता है एच इंटू एफ, एफ यहां पर मेरा फ्रीक्वेंसी है, एफ यहां क्या है, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी, और ये फ्रीक्वेंसी होता है वन बाय टाइम पीरियड। अच्छा, फ्रीक्वेंसी का dimension वन बटा टाइम पीरियड होगा, तो इसका मतलब हुआ कि एच हुआ यहाँ प्लांक्स कांस्टेंट, एच यहाँ पर मेरा क्या है, प्लांक्स कांस्टेंट। अब उस एच का dimension निकालना है तो एच बराबर यहाँ क्या हो जाएगा, एच बराबर ई बाय एफ हो जाएगा, ई बाय एफ हो जाएगा, ठीक है। तो एफ का dimension क्या होगा बताओ तो, एफ का dimension एक बटा टी का dimension नहीं, टी पे पावर माइनस वन आ जाएगा। दिक्कत है ना, नहीं दिक्कत है। अब देखो एच का हम लोग को dimension निकालना है, तो एनर्जी का dimension यानी एनर्जी का dimension डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी का dimension. अब एनर्जी का dimension कैसे निकालेंगे, पीछे निकाले हुए, एनर्जी बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स का होता है M L T minus two, तो यानी उसमें लगा देंगे एम एल टू और टी माइनस टू। ये एनर्जी का हो गया, फ्रीक्वेंसी का क्या हो जाएगा, टी पे पावर माइनस वन। तो अब यहां से देखेंगे कि एच का क्या होगा, एच का क्या होगा, तो एच का हो जाएगा, यहां देखो एगो कैंसिल होके एगो बच जाएगा, बच जाएगा ऊपर में एम एल पे पावर टू, एक माइनस वन कैंसिल होके एक बच जाएगा, एम एल टू और T minus one, M L two T minus one. तो धीरे धीरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। देखो जितन ये सब फॉर्मूला जब तक नहीं आएगा तब तक इस पे कंट्रोल नहीं कर सकते, तो फॉर्मूला धीरे धीरे याद हो जाएगा, धीरे धीरे फॉर्मूला याद हो जाएगा, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे इजी होने लगेगा तुम्हारे लिए। अब जैसे देखो, जैसे चार्ज का dimension निकालना है, चार्ज का, तो तुमको पता है करंट बराबर आई बराबर क्यू बटा टी होता है, यानी करंट बराबर होता है चार्ज पर यूनिट टाइम। तो चार्ज बराबर क्या हो गया, करंट गुना टाइम। तो याद रखना चार्ज बराबर होता है करंट गुना टाइम। चार्ज बराबर इलेक्ट्रिक करंट इंटू हो जाएगा टाइम। चार्ज को क्यू से डिनोट किए और करंट को आई से और टाइम को टी से, चार्ज को क्यू से। तो अब क्यू का dimension निकालना होगा तो क्या करेंगे, क्यू का dimension मतलब आई का dimension, आई का dimension और टी का dimension. और आई का dimension तो पता है हम लोग को एम्पियर, ए, यहाँ एम्पियर से ए से डिनोट किया गया, और टाइम का हो गया टी, यानी ए टी हो गया, यानी ए पे पावर वन, टी पे पावर वन, ए पे पावर वन, ए पे पावर वन, टी पे पावर वन, ये रहा। नेक्स्ट, अब प्रश्न उठता है कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का कितना होगा। अब देखो भारी होते जाएगा तुमको, लेकिन कुछ कुछ फार्मूला है जिसको याद कर लोगे तो आराम हो जाएगा। तुमको पता है इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी बराबर चार्ज इनटू पोटेंशियल, याद रखना। ये क्या है, ये है electrical potential energy, EP, electrical potential energy, और ये क्या है, पोटेंशियल। यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी बराबर चार्ज गुना पोटेंशियल, फार्मूला याद रखना पड़ेगा। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी बराबर चार्ज गुना पोटेंशियल, तो पोटेंशियल बराबर energy per unit charge, potential बराबर एनर्जी पर यूनिट चार्ज। अब पोटेंशियल का हमको क्या निकालना है, पोटेंशियल निकाल निकालना है dimension. तो क्या निकालना है, एनर्जी का dimension लेना पड़ेगा और डिवाइडेड बाय चार्ज का dimension लेना पड़ेगा। अब एनर्जी का dimension हमको पता है M L two T minus two. धीरे धीरे माहिर खिलाड़ी बन सकते हो। एनर्जी का हुआ M L two T minus two, पीछे से देख लो एनर्जी का क्या होगा। ये सब कुछ कुछ बेसिक्स याद रखना पड़ेगा। और चार्ज का अभी तो देखे थे ना, Q into T, ampere into time A T हो जाएगा। तो कुल मिला के क्या हो जाएगा, एम तो यहाँ एम रहेगा, ठीक बात है। देखो ए तो यहाँ है ना, टी का लेते L two power T, L two बच जाएगा और टी पे पावर देखो माइनस थ्री हो जाएगा, टी पे पावर माइनस थ्री और ए पे पावर माइनस वन, यानी एम एल टू टी पे पावर माइनस थ्री, ए पे power minus one, M L two ये वाला आ जाएगा। नेक्स्ट, ये दोनों देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे प्लेन एंगल, प्लेन एंगल हम लोग क्या बताए थे, जैसे कि ये दो लाइन है, इन दोनों लाइन के बीच जो एंगल होगा थीटा, थीटा बराबर प्लेन एंगल होगा आर्क बटा रेडियस, यानी एंगल बराबर आर्क बटा रेडियस, ठीक है। अब देखो इसका तो unit हम लोग जानते हैं, unit होगा रेडियन, यानी एंगल का unit क्या होगा, इसका unit क्या होगा, unit होगा रेडियन।
ये हम लोगों को पता है। और इसका यूनिट क्या होगा? इसका यूनिट होगा स्टेरेडियन, एस आर। अब प्रश्न उठता है कि क्या dimension होगा, तो dimension देखो, थीटा का अगर हम प्लेन एंगल का dimension करेंगे तो एस का dimension लेंगे और एल का dimension लेंगे। एस का dimension होगा एल और एल का dimension होगा एल, यानी ये हो जाएगा वन, यानी dimension less हो जाएगा। प्लेन एंगल dimension less होगा, लेकिन unit है रेडियन, यानी प्लेन एंगल का unit रेडियन है, लेकिन dimension नहीं होगा, क्योंकि एंगल बराबर आर्क बटा रेडियस, ये भी एक प्रकार का लेंथ है और ये भी एक प्रकार का लेंथ है। लेंथ का dimension एल और लेंथ का dimension एल, यानी dimension एल एल खत्म होकर dimension लेस बन जाएगा। उसी प्रकार सॉलिड एंगल का होता है, बताए थे ना, सॉलिड एंगल बराबर, जैसे ये सॉलिड एंगल है, यहाँ का एरिया ले लेंगे, ये छोटा सा सॉलिड एंगल है, सॉलिड एंगल बराबर क्या होता है, एरिया बटा रेडियस का स्क्वायर। तो एरिया का dimension क्या हो जाएगा, एरिया का dimension हो गया एल टू और रेडियस का dimension हो गया एल टू, तो ये भी dimension लेस हो गया, लेकिन unit तो रखता है स्टेरेडियन एस आर, यानी सॉलिड एंगल का unit होगा लेकिन dimension नहीं होगा। प्लेन एंगल का unit तो होगा लेकिन dimension नहीं होगा। नीचे एक नोट लिखा हुआ है, there is no physical quantity which has dimension but no unit. मतलब ऐसा कोई फिजिकल क्वांटिटी नहीं है जो dimension रखे लेकिन unit नहीं रखे, लेकिन ऐसा क्वांटिटी है जो unit रखे और dimension नहीं रखे। ये तो dimension के साथ धोखा है, नहीं मतलब unit को बोल रहे हो तुम रखोगे और हम नहीं रखेंगे, यानी unit हो सकता है लेकिन dimension नहीं हो सकता है, लेकिन अगर dimension नहीं होगा तो unit हो सकता है। There is no physical quantity which has dimension but not unit, यानी dimension रखेगा तो unit जरूर होगा, लेकिन unit रखेगा तो dimension हो भी सकता है और dimension नहीं भी हो सकता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे how is dimensional analysis used. और आज का क्लास होता है बाय बाय।